आज मैं बना रही हूँ गोभी रेजाला, तो चलिए शुरू करते हैं।
कढ़ाई में हम डालेंगे रिफाइंड ऑयल।
तेल गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे गोभी मीडियम टुकड़ों में कटे हुए। गोभी को बहुत अच्छे से हम हिला लेंगे। फिर इसका ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन खोल के बीच बीच में गोभी को चलाना पड़ेगा, नहीं तो गोभी जल सकता है। सौते फ्राई होने के बाद डालेंगे नमक। नमक बहुत अच्छे से हम मिला लेंगे। गोभी फ्राई होने के बाद हम एक प्लेट में गोभी को शिफ्ट कर लेंगे। फिर उसी कढ़ाई में डालेंगे ऑयल। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे काजू। काजू को बहुत अच्छे से हम फ्राई करके एक प्लेट में शिफ्ट कर लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे तेज पत्ता और लाल मिर्च। लाल मिर्च फ्राई होने के बाद हम एक प्लेट में शिफ्ट कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ टमाटर। टमाटर को बहुत अच्छे से हम मिला लेंगे। टमाटर थोड़ा सा फ्राई होने के बाद हम इसमें डालेंगे कसा हुआ लहसुन। लहसुन को टमाटर के साथ बहुत अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे।
फिर हम इसमें डालेंगे नमक स्वाद के मुताबिक। फिर हम इसमें डालेंगे गरम मसाला। मुझे गरम मसाला का फ्लेवर अच्छा लगता है इसके साथ, तो फिर हम बाद में डाले हैं। अगर कोई चाहते हैं तो पहले भी डाल सकते हैं। गरम मसाला को भी टमाटर और लहसुन के साथ बहुत अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। देखिए जो टमाटर है ये बहुत अच्छे से पक चुका है। फिर हम इसमें डालेंगे प्याज। प्याज को हमने पहले से पेस्ट करके रखा था। प्याज को टमाटर के साथ बहुत अच्छे से मिला लेंगे। प्याज को तब तक पकाएंगे जब तक इससे तेल छूटने ना लगे। फिर हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर को बहुत अच्छे से हम मिला लेंगे। फिर इसका ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगाने से क्या होता है, हमारा जो मसाला है ये बहुत अच्छे से पक जाता है। देखिए हमारा जो मसाला है ये बहुत अच्छे से पक चुका है और तेल भी छूटने लगे हैं। तो फिर हम इसमें डालेंगे पेस्ट किया हुआ खसखस, काजू और हरा मिर्च। हम इसको साथ में पेस्ट किया है, अगर कोई चाहते हैं तो अलग अलग पेस्ट करके भी डाल सकते हैं। इसको बहुत अच्छे से हम टमाटर और प्याज के साथ मिला लेंगे। इसको तब तक पकाएंगे जब तक इससे तेल न छूटने लगे। देखिए थोड़ा सा तेल छूटने लगा है। फिर हम इसमें डालेंगे गरम मसाला पाउडर। गरम मसाला को भी बहुत अच्छे से हम मिला लेंगे। देखिए हमारा जो मसाला है फ्राई हो चुका है क्योंकि इससे तेल छूटने लगा है। फिर हम इसमें डालेंगे गोभी। गोभी को मसाले के साथ बहुत अच्छे से मिला लेंगे। इसको मिलाने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। पानी को बहुत अच्छे से मिला लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे फ्राइड किया हुआ काजू। काजू को भी बहुत अच्छे से मिला लेंगे।
फिर हम इसमें डालेंगे पानी। अब हम पानी डालेंगे इसीलिए हमारा जो गोभी है ये थोड़ा सा बाकी है, तो फिर इसको बहुत अच्छे से पकाने के लिए हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी को बहुत अच्छे से हम मिला लेंगे। मिलाने के बाद हमारा जो फ्राइड चिली था इसको डाल देंगे। देखिए हमारा जो गोभी रेजाला है ये बनके तैयार है। इसको आप रोटी, पराठा किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं।